दोस्तों, Ganapath Movie के जरिए tiger Shroff एक्शन लेवल को और ऊपर ले गया है, क्योंकि जिस तरह से एक्शन Tiger Shroff ने इस फिल्म में किया है उस तरह का एक्शन देखने के लिए हमें हॉलीवुड फिल्मों को देखना पड़ता था। इस फिल्म के माध्यम से भविष्य में गरीबों और अमीरों के बीच क्या-क्या हो सकता है की धारणा को लेकर ये फिल्म बनाई गई है। तो दोस्तों, अगर आपको एक्शन मूवी देखना पसंद है तब आपके लिए यही मूवी परफेक्ट है। तो दोस्तों, इस फिल्म की कहानी की शुरुआत में गरीबी में भूख से तड़प रहे लोगों से होती है, जिसमें एक औरत अपने बच्चे से इसी बारे में बताती है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, वो ऐसा जीवन क्यों जी रहे हैं। तो वो बताती है कि दुनिया में जब एक के बाद एक युद्ध होते चले गए तो धरती पर सब कुछ बर्बाद हो गया और लोग खाने की तलाश में इधर उधर भटकने लगे। गिन चुन कर ही दो चार जगह ऐसी बची थी जो रहने और खाने पीने के लायक थी, लेकिन यहाँ पर भी अमीरों ने इसका फायदा उठाया और इस शहर में यानी सिल्वर सिटी में अपना कब्जा कर लिया और इस तरह यहाँ पर सभी अमीर और ताकतवर लोग रहने लगे। लेकिन गरीबों को अपने से दूर रखने के लिए इन अमीरों ने बीच में एक बड़ी सी दीवार को बना दिया था। इतना ही नहीं, इन गरीबों पर नजर भी रखी जाती थी और बच्चे के पैदा होते ही उसे गुलाम बना दिया जाता था। खाने पीने की कमी से ये लोग एक दूसरे से जानवरों की तरह लड़ते रहते थे और इस चीज से निपटने के लिए दलपति ने एक अखाड़े यानी फाइट रिंग का निर्माण किया, जिसमें लोग सीखने के लिए लड़ेंगे और कोई भी बेमौत नहीं मारा जाएगा और आपस में ये लोग जानवरों की तरह भी नहीं लड़ेंगे। और इसी अखाड़े से मिलेगा हमें एक योद्धा जो अमीरी और गरीबी की दीवार को गिराएगा। और इसकी भनक अमीरों को लग जाती है, जिनका लीडर था दलिनी। इसलिए उसने अपने चहेते जॉन को बस्ती में भेजा और सब कुछ तहस नहस कर दिया और बस्ती वालों की फिर से उम्मीदें टूट जाती हैं। इसके बाद दलपति एक भविष्यवाणी करते हैं कि एक दिन हमारा गणपत यानी उनका योद्धा जरूर आएगा जो हमारे दुखों को दूर करेगा। अब आगे दिखाया जाता है कि दलपति का बनाया हुआ फाइट रिंग अमीरों के लिए फायदेमंद साबित हुआ, क्योंकि यहाँ के बेस्ट फाइटर अमीरों के यहाँ फाइट रिंग में लड़ा करते थे, जिसमें बड़े-बड़े सट्टे लगते थे और ये उनके लिए कमाई करने का एक बड़ा जरिया बन गया था। और इसके बाद एंट्री होती है कैजाद की। ये जॉन का सारा काम संभालता है और गुड्डू का भी दोस्त है। और इसके बाद गुड्डू को भी दिखाया जाता है। दोस्तों, गुड्डू कोई और नहीं बल्कि Tiger Shroff है, जो ऐशो आराम की जिंदगी जी रहा होता है। और गुड्डू का काम था गरीबों के बीच में से फाइटर लाकर जॉन को दे देना, ताकि उनका बॉस जॉन उन पर बोली लगाकर और मालामाल हो सके, क्योंकि मरे चाहे कोई भी, हर बार जीतता तो जॉन ही था। अब आगे पता चलता है कि जॉन इतना पैसा जीतने के बाद भी दलिनी के कर्जे में ही था और जॉन से इस पैसे को लेने के लिए दलिनी की एक सेक्रेटरी शाइना आया करती थी और गुड्डू की वजह से ही जॉन इतना पैसा कमा पाता था। इस वजह से जॉन गुड्डू के सारे शौक को पूरा करता था। वैसे तो जॉन बोल नहीं पाता था, मगर उसने अपने गले के पीछे एक चिप को लगवा रखा था जिससे कि वो बात कर पाता था। लेकिन एक दिन जब शाइना जॉन से पैसे लेने के लिए आती है, तभी वो जॉन की गर्लफ्रेंड की वीडियो दिखाती है, जो कि गुड्डू के साथ मजे करना चाह रही थी। यहाँ गुड्डू की कोई गलती नहीं थी, क्योंकि वो लड़की ही गुड्डू के साथ ऐसा करना चाह रही थी। और जब जॉन इन दोनों को पकड़ लेता है तो वो लड़की और गुड्डू दोनों को ही जमीन में दफना देता है। इसके बाद कैजाद उसके ऊपर एक फूल रखते हुए कहता है कि दलपति ने बोला था कि तुम ही गणपत हो, लेकिन उनकी ये भविष्यवाणी गलत साबित हुई। वास्तव में कैजाद भी गरीबों की बस्ती से अमीरों के बीच में रहने के लिए उन्हें धोखा देकर आया था। लेकिन कैजाद मन ही मन में प्रायश्चित करने के लिए वो गुड्डू का ध्यान भी रखता था। लेकिन उसी दौरान बारिश हो जाती है और उस समय कब्र के नीचे से गुड्डू बाहर निकल आता है। अब कैजाद और सीनियर दोनों एक जगह पर बैठे हुए थे और तभी गुड्डू अंदर आ जाता है और जोन के लोग भी उसे देख लेते हैं, इसलिए वो उसे मारने लगते हैं। लेकिन गुड्डू उन्हें संभाल लेता है और आखिर में कैजाद सीनियर को गोली मार देता है। और अब कैजाद गुड्डू से कहता है कि अगर तुम्हें जिंदा रहना है तो गरीबों की बस्ती में चले जाओ और वहाँ पर बोलना कि मुझे शिवा से मिलना है। दलपति की भविष्यवाणी सही निकली, तुम ही गणपत हो और इन सब के जवाब तुम्हें वहीं मिलेंगे। और इस तरह गुड्डू भूखा प्यासा गरीबों की बस्ती में पहुंच जाता है और इधर जो कैजाद ने गोली मारी थी वो सीनियर के गले से छूकर निकल गई थी। और जब वो पूछता है कि गुड्डू किधर है तो कैजाद कहता है कि उसे मारकर दोबारा दफना दिया, क्योंकि सीनियर को लगा था कि कैजाद ने गुड्डू को मारने के लिए गोली चलाई थी जो गलती से सीनियर को लग गई थी। अब बस्ती में गुड्डू हर किसी से शिवा के बारे में पूछताछ कर रहा था तो पहले तो वो लोग मना कर देते हैं, लेकिन बाद में वो किसी को बता देते हैं कि शिवा के बारे में कोई पता पूछने आया है। अब भूख प्यास की वजह से गुड्डू एक होटल में खाना खा लेता है और बिल देने की बजाय गुड्डू कहता है कि मेरी बिल देने की आदत नहीं, और उस बिल को फाड़ देता है। और इस बात पर होटल वाले गुड्डू को मारने लगते हैं। और तभी यहाँ पर जस्सी यानी कृति सैनन आ जाती है और उन सबकी अच्छे से धुनाई कर देती है, क्योंकि वो भी एक फाइटर थी। इसके बाद जस्सी गुड्डू को रेगिस्तान में ले जाती है और उससे पूछती है कि तुम शिवा के बारे में क्यों पूछ रहे थे, तुम्हें यहाँ पर किसने भेजा है? तो अब गुड्डू बताता है कि मुझे कैजाद ने यहाँ पर भेजा है शिवा से मिलने के लिए, और कैजाद का कहना है कि मैं ही गणपत हूँ। फिर गणपत नाम सुनते ही जस्सी उसे शिवा के पास ले जाती है और यहाँ पर पता चलता है कि शिवा कुछ देख नहीं सकता, पर वो महसूस जरूर कर लेता है। अब शिवा गुड्डू को बताता है कि दलपति तुम्हारे दादा थे, अमन और शांति के लिए उन्हें एक योद्धा की तलाश थी, इसीलिए यहाँ पर बदलाव लाने के लिए उन्होंने ही कुश्ती का रिंग शुरू किया था ताकि उन्हें एक योद्धा मिल सके जो गरीबों को सही जिंदगी जीने का हक उन्हें दिलाएगा और इस गरीबी अमीरी की दीवार को हटाएगा। लेकिन गुड्डू को तो जैसे ये सब मजाक लग रहा था, इसलिए वो कहता है कि मैं इस स्टोरी से बोर हो रहा हूँ। इस बात से शिवा गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। अब गुड्डू जस्सी पर लाइन मारना शुरू कर देता है और उसके बार बार ऐसा करने से जस्सी भी उसकी तरफ खींची चली आती है और गुड्डू ये भी समझ जाता है कि ये सब लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं, मानो कि जैसे कोई जंग छिड़ने वाली हो। अब गुड्डू और जस्सी के बीच में ये प्यार बढ़ता ही चला जाता है। अब एक दिन जस्सी गुड्डू को बताती है कि उसकी माँ उस तरफ यानी दीवार के पार गई थी, मगर वो वापस नहीं लौटी। और इसके बाद हम देखते हैं कि जस्सी गुड्डू को बाइक पर घुमाने के लिए कहीं जा रही थी, तो तभी कुछ मुस्टंडों का एक गैंग आकर जस्सी को उठाकर ले जाता है। अब क्योंकि गुड्डू कोई फाइटर नहीं था, इसलिए वो जस्सी को वहाँ पर नहीं बचा पाता। अब गुड्डू सीधे शिवा के पास आ जाता है, जो कहता है कि हमें जस्सी को बचाना पड़ेगा। अब शिवा कहता है कि यहाँ ये सब चलता ही रहता है, अगर तुम में हिम्मत है तो उसे खुद ही वापस ले आओ। अब गुड्डू भी उसी रिंग में पहुंच जाता है, मगर गुड्डू अभी तक कोई फाइटर नहीं था, इसलिए उसकी अच्छे से वहाँ पर धुनाई हो जाती है। लेकिन एक समय में गुड्डू भी फाइटरों का चुनाव किया करता था, तो इस वजह से उसे लड़ने वाले का स्टाइल देखकर वो समझ जाता था कि इसकी कमजोरी क्या है और ताकत क्या है। इसलिए अब गुड्डू शिवा से कहता है कि कल से मैं भी ट्रेनिंग शुरू करूंगा और उसे मारकर अपनी जस्सी को छुड़ाकर लेकर आऊंगा। लेकिन अब गुड्डू उसी रात की कहानी को पूरा सुनना चाहता था जो कि उसे उस रात बोर लग रही थी। इसलिए अब शिवा आगे बताता है कि तुम्हारे दादाजी एक ऋषि थे, उनकी की गई भविष्यवाणी कभी गलत नहीं होती थी। उनका मानना था कि एक दिन ऐसा योद्धा पैदा होगा जो अमर होगा, वो योद्धा मरेगा नहीं बल्कि मारेगा। लेकिन हम सबको लगता था कि शायद वो योद्धा धर्मदी का बेटा होगा और इस तरह वो कुश्ती का मैदान उनके लिए मंदिर बन गया था। लेकिन उसके कुछ दिन बाद ही तुम्हारे दादाजी इस दुनिया को छोड़कर चले गए और इस बारे में अमीरों को पता चल गया, क्योंकि हमारे बीच ही कैजाद एक गद्दार था और फिर उन लोगों ने सब कुछ बर्बाद कर दिया। फिर तुम्हारे माता पिता को भी जान से मार दिया और फिर जॉन ने उस कुश्ती के मैदान को जुए में बदल दिया और इस तरह आजादी के योद्धा सिल्वर सिटी के गुलाम बन गए। इसलिए हमें अब वो बचा सकता है जो असली गणपत है। इस कहानी को सुनने के बाद अब गुड्डू कहता है कि मैं भी कल से ट्रेनिंग शुरू करूंगा और इस तरह गुड्डू की फाइट ट्रेनिंग शुरू हो जाती है और इस ट्रेनिंग में मार्शल आर्ट, कुश्ती, लाठी यानी सब कुछ शामिल था। यानी गुड्डू ने काफी हार्ड ट्रेनिंग ली थी। अब गुड्डू कहता है कि चलो जस्सी को लेकर आते हैं, लेकिन इससे पहले शिवा गुड्डू का इम्तिहान लेना चाहता था, इसलिए वो उसे एक रेस्टोरेंट में ले जाता है और खाना खाने के बाद जानबूझकर वहां का बिल नहीं देते। फिर क्या था, लड़ाई शुरू हो जाती है और इस बार गुड्डू अकेला ही उन सब की अच्छे से धुनाई कर देता है और इसके बाद गुड्डू शिवा के साथ फाइट रिंग में चला जाता है और उस फाइटर को भी गुड्डू मिनटों में ही ढेर कर देता है। लेकिन जब तक गुड्डू यहाँ पर लड़ता है तो पता चलता है कि जस्सी को किसी ने नहीं उठाया था, बल्कि वो उनकी एक चाल थी कि किस तरह से गुड्डू को बदला जाए ताकि वो एक योद्धा बन सके और उन सब की ओर से ये लड़ाई लड़े। इसके बाद जस्सी कहती है कि अब समय आ गया है गुड्डू को ये बताने का कि तुम ही उसके बाप हो। और फ्लैशबैक में भी दिखाया जाता है कि गुड्डू का असली पिता शिवा ही है, यानी शिवा ने शुरू में गुड्डू से अपने पिता होने की बात को छुपा लिया था। शायद शिवा सही समय आने का इंतजार कर रहा था। लेकिन अब फाइट जीतने के बाद गुड्डू जस्सी के साथ न आकर जॉन के साथ चला जाता है, क्योंकि जॉन भी वहाँ पर आया हुआ था। इधर जस्सी और शिवा की तो जैसे मानो उम्मीद ही टूट जाती है। उधर गुड्डू को सीनियर से पता चलता है कि कैजाद को तो वो लोग कब का मार चुके हैं, क्योंकि उसने गुड्डू को जिंदा जो छोड़ दिया था। अब गुड्डू जॉन से कहता है कि मैं आज तक तुम्हारे लिए फाइटर ढूंढता था, पर अब मुझे पता चला कि मैं ही बेस्ट फाइटर हूँ, इसलिए तुम मुझ पर दाव लगाओ, बहुत पैसा कमाओगे, लेकिन आज से मैं तुम्हारा नौकर नहीं बल्कि बिजनेस पार्टनर बनकर काम करूंगा और धीरे धीरे मैं दलिनी का भी फेवरेट बन जाऊंगा। ये बात और है कि दलिनी को आज तक किसी ने नहीं देखा। अब गुड्डू जस्सी से मिलने के लिए अपने आदमियों के साथ जाता है, लेकिन रास्ते में ही उसे शिवा मिल जाता है और गुड्डू कहता है कि छोड़ो इस बस्ती को और चलो मेरे साथ, वहाँ ऐशो आराम की जिंदगी जिएंगे और फाइट करेंगे और मोटा पैसा छापेंगे। इस बात पर शिवा गुस्सा हो जाता है और फिर दोनों में लड़ाई शुरू हो जाती है। फिर जस्सी भी वहीं आ जाती है, लेकिन इस लड़ाई में गुड्डू शिवा और जस्सी दोनों को हरा देता है और फिर वहां से चला जाता है। अब जस्सी गुड्डू के साथ अपने बीते दिनों को याद कर रही थी। फिर जस्सी शिवा को समझाती है कि तुम्हें गुड्डू को बता देना चाहिए कि तुम ही उसके बाप हो। अब जस्सी अपने भाई के साथ उसी दीवार को पार करके गुड्डू से मिलने के लिए जाती है ताकि वो गुड्डू को उसके असली बाप के बारे में बता सके। लेकिन गुड्डू तक पहुंचने के चक्कर में जस्सी का भाई मारा जाता है और जब गुड्डू उधर से गुजरता है तो जस्सी कहती है कि मैं तुम्हें एक सच बताना चाहती हूँ जो तुम्हारे लिए बहुत ही जरूरी है। और इससे पहले कि जस्सी कुछ कहती, जॉन भी वहाँ पर आ जाता है और इस बात को वो सबके सामने नहीं कह सकती थी, इसलिए जस्सी गुड्डू से कहती है कि मुझे अकेले में तुमसे कुछ बात करनी है। लेकिन गुड्डू अकेले में बात करना पसंद नहीं करता और फिर जस्सी को बंद करके रखा जाता है। अब गुड्डू कुछ बड़ा करने की सोच रहा था, इसलिए वो शाइना से कहता है कि मैं दलिनी को काफी पैसा कमा कर दूंगा, इसलिए तुम ओपन मार्केट कर दो। और शाइना कहती है कि पहले साबित करो, उसके बाद हम सोचेंगे। इस वजह से गुड्डू लगातार कई फाइट को जीतता है और इस तरह जॉन का अमाउंट भी बढ़ता जाता है और आखिरकार गुड्डू दलिनी का फेवरेट बन ही जाता है। इसके बाद गुड्डू जस्सी के पास जाता है और उससे कहता है कि मैंने तुम्हें और शिवा को यहाँ आने का मौका दिया था, पर तुम लोग नहीं माने। फिर गुड्डू गार्ड से कहता है कि इसे आजाद कर दो। इसके बाद गुड्डू शाइना से कहता है कि फाइनल मैच में गरीबों को भी बैट लगाने दो, गरीब और अमीर दोनों मिलकर दाव लगाएंगे और उन गरीबों का सब कुछ हम छीन लेंगे, क्योंकि बस्ती वाले मुझे गणपत समझते हैं, इसलिए वो सारा पैसा मुझ पर ही लगाएंगे और मैं हार जाऊंगा और बाद में ये दीवार की भी जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वो अपनी भूख से ही मर जाएंगे। गुड्डू इन दोनों का ऐसा लालच देता है कि शाइना और जॉन दोनों ही गुड्डू की बात को मान लेते हैं। तो इस तरह से एक तरफ से अमीरों के फाइटर और दूसरी तरफ से गरीबों के फाइटर लड़ते हैं। काफी देर तक तो गुड्डू उस फाइटर की धुनाई करता है और ये लड़ाई वास्तव में देखने लायक है, क्योंकि भारत की फिल्मों में इस तरह का मार्शल आर्ट बहुत ही कम देखने को मिलता है। और गुड्डू की इस बेहतरीन फाइट को देखकर बस्ती वाले भी खुश थे, क्योंकि उनका गणपत आज उनके लिए लड़ रहा था। अब फाइट में ब्रेक के बाद गुड्डू जॉन को इशारा करता है कि अब वो हारने वाला है, इसलिए अपना सब कुछ दाव पर लगा दे। इसलिए अब गुड्डू और मार खाने लगता है। दूसरी तरफ बस्ती वाले गुड्डू को इस हालत में देखकर बड़े ही परेशान हो रहे थे और वो गुड्डू के लिए दुआ करने लगते हैं। जब गुड्डू समझ जाता है कि जॉन का सारा पैसा बैट में लग चुका है तो गुड्डू फिर से खड़ा हो जाता है और उस फाइटर की अच्छे से धुनाई करता है। और फिर जीतने के बाद गुड्डू जोर से कहता है कि गणपति आला। ये सुनकर गरीबों में खुशियों की लहर सी दौड़ जाती है, यानी अब सारा पैसा गरीबों में बंट जाएगा। और फिर पब्लिक भी कहती है कि गणपत आला। अब गुड्डू जॉन से कहता है कि मुझे सब पता है, मेरे दादा दलपति को तुमने ही मरवाया था और मेरे पापा कोई और नहीं बल्कि शिवा ही है। क्योंकि फ्लैशबैक में दिखाया जाता है कि जब गुड्डू ट्रेनिंग ले रहा था तभी गुड्डू ने उनके घर में एक फोटो में अपने दादा के साथ अपने पिता को पहचान लिया था, लेकिन मैं चाहकर भी उन्हें पूरा प्लान नहीं बता सकता था। और जब जस्सी गुड्डू से मिलने आई थी तभी गुड्डू ने उसे बता दिया था कि उसके पास एक प्लान है और इसी वजह से बस्ती वाले भी बाद में गुड्डू पर पैसा लगाने के लिए तैयार हो गए थे। इसके बाद गुड्डू जॉन से कहता है कि तू तो बर्बाद हो गया और तेरे पास ना तो अब पैसा है और ना ही ताकत, लेकिन अब तेरे मालिक की बारी है। इसलिए अब गुड्डू दलिनी को धमकी देता है कि अब तो बिल से बाहर निकल। फिर दलिनी को दिखाया जाता है जो कि होलोग्राम टेक्नोलॉजी की मदद से गुड्डू के सामने आया था, जो बिल्कुल गुड्डू की तरह ही दिख रहा था, जो कहता है कि गुड्डू तुम किसे मारने की बात कर रहे हो, ना तो मेरा शरीर है और ना ही दिल, जिसे भूख प्यास भी नहीं लगती। दोस्तों इसे देखकर ऐसा लग रहा था कि मानो वो कोई सुपर कंप्यूटर से चलाया गया कोई प्रोग्राम हो, जैसे कि एआई। और इस तरह अगले भाग का इशारा करते हुए ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों अगर आप मर्डर पर कोई चालाकी वाली फिल्म देखना चाहते हैं कि उसमें मर्डर कैसे हुआ और वो बचा कैसे, तो आप एक बार जाने जान फिल्म को जरूर देखिए। और अगर उसकी कहानी सुननी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पर विजिट कीजिए। वैसे उस कहानी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों मुझे दें इजाजत, मैं आपसे फिर मिलूंगा किसी नई फिल्म की नई कहानी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, शब खैर।